नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। लोकसभा चुनाव में शत प्रतिशत परिणाम लेकर रालोद लगातार उत्साहित है और उत्तर प्रदेश में लगातार अपना संगठन मजबूत करती नजर आ रही है। और अगर हम उत्तर प्रदेश में आने वाले 10 विधानसभा सीटों के उपचुनाव की बात कहें तो ये चुनाव 2027 के विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल मानकर ही मेहनत की जा रही है और इसके लिए युवा राष्ट्रीय लोकदल के कार्यकर्ताओं का सम्मेलन आज रालोद प्रदेश कार्यालय में आयोजित किया गया, जिसमें युवा रालोद के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र सिंह पटेल द्वारा युवा साथियों को 2027 के चुनाव के लिए कमर कसने की बात कही गई। इस मौके पर हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने युवा राष्ट्रीय लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र सिंह पटेल से खास बातचीत की।
लोकसभा चुनाव के परिणाम आए, हलचल लेकर आए और यहाँ पर एक व्यवस्था लेकर आए कि अपने आप को मजबूत करना है और करना भी चाहिए। खासतौर पर अगर आरएलडी की बात करें तो शत प्रतिशत रिजल्ट यहाँ पर लेके आए, जो सीटें मिली उन पर जीत हासिल की और बता दिया कि हम संगठन स्तर पर मजबूत है और हमारी रणनीति नीति जनता के बीच विश्वास कायम कर चुकी है। पर सबसे महत्वपूर्ण बात है कि अब बात हो रही जा रही है उपचुनावों की। उपचुनाव में कैसे प्रदर्शन करना है, सीट कितनी मिलनी है, ये भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये उपचुनाव है वो 27 के पहले का सेमीफाइनल माना जा रहा है। अब सबसे गौर करने वाली बात है कि 27 से पहले भी आरएलडी अपने आप को बढ़ावा देने की जुगत में जुट गई है, क्योंकि होना भी चाहिए और इसके लिए युवाओं का साथ होना बहुत जरूरी है। युवा राष्ट्रीय लोकदल यहाँ पर अपने आप को आगे बढ़ा रहा है, संगठन स्तर पर मजबूत कर रहा है और साथ साथ युवाओं को अपने पाले में करने का प्रयास कर रहा है। बड़ा वर्ग है, साठ परसेंट ज़्यादा आबादी है और निश्चित रूप से निर्णायक वर्ग होता है युवा वर्ग। हमारे साथ मौजूद है युवा राष्ट्रीय लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र सिंह पटेल जी। जानेंगे आज बड़ा सम्मेलन किया, सम्मेलन का मुख्य आधार क्या, उद्देश्य क्या रहा, युवाओं को साथ में लाने की एक नीति या भविष्य का आधार तैयार करना और 27 की बेहतर तैयारी।
देखिए, उत्तर प्रदेश युवा राष्ट्रीय लोकदल का प्रत्येक कार्यकर्ता अपने राजनीतिक आदर्श किसान मसीहा भारत रत्न श्रद्धेय चौधरी चरण सिंह जी की विचारधारा को आत्मसात करके आगे बढ़ रहा है। चौधरी चरण सिंह जी की विचारधारा चौधरी अजीत सिंह जी के रास्ते आज जयंत चौधरी जी तक है और जयंत चौधरी जी का एक सौम्य व्यक्तित्व छवि युवाओं को प्रभावित कर रहा है। जयंत जी के जो पिछले संघर्ष हैं, चाहे वो किसी भी माध्यम से आप देखेंगे तो पाएंगे कि जयंत जी का जो एक अपना नज़रिया है प्रदेश ही नहीं देश के युवाओं के लिए, वो बहुत ही सकारात्मक सोच के साथ है। मैं उत्तर प्रदेश के युवा अध्यक्ष के रूप में इस बात को कह सकता हूं कि मेरा नेता इतना मजबूत इरादों वाला है, नीति का पक्का है, इरादों का पक्का है, नीयत का साफ है और ईमानदार चरित्रवान है। तो ऐसे लोगों के साथ पढ़ा लिखा नौजवान जुड़ना चाहता है। ये आज उसी का परिणाम है, ये उसी का परिणाम है कि आज इतनी बड़ी संख्या युवाओं की यहाँ इकट्ठा है। सुबह नौ बजे आ गए, दस बजे से सब लोग यहाँ इकट्ठा होने लगे, ग्यारह से चार बज रहा है, हम सब लोग लगातार अपनी बात को रख रहे हैं। आपके माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ कि निश्चित तौर पे आने वाले दिन उत्तरोत्तर विकास करेगा राष्ट्रीय लोकदल जयंत जी की अगुवाई में, और युवा लोकदल के अध्यक्ष के अध्यक्ष के नाते मैं भी अपना बेहतर प्रदर्शन कर रहा हूं, पुरुषार्थ कर रहा हूं, मेरी पूरी टीम काम कर रही है कि हम जयंत जी को एक मजबूत और सशक्त आधार दें।
नवीन जी, अच्छी बात है, कहीं पश्चिम में पहले से मजबूत है, बुंदेलखंड की बात करें, मध्य प्रदेश की बात करें, पूर्वांचल की बात करें, यहाँ के लिए क्या नीति बनाई है? क्योंकि यहाँ पर आप किसानों की पार्टी है, किसानों का साथ आपको मिलता है, पर अगर संगठन विस्तार की बात करें तो अभी भी यहाँ पर संगठन को मजबूत देने के लिए कवायद चल रही है, क्योंकि सत्ताईस चुनाव सामने है और उसके पहले सेमीफाइनल है उपचुनाव का, पर सत्ताईस चुनाव में समय नहीं बाकी है और आपकी स्थिति यह है कि आप सौ प्रतिशत परिणाम लेकर आए हैं और निश्चित रूप से सीटें इस बार ज़्यादा लेंगे, होना भी चाहिए।
देखिए
पर इन तीनों क्षेत्रों में बात की, यहाँ पर रालोद का वो संगठन नजर नहीं आता जो होना चाहिए।
देखिए मैं आपको बहुत स्पष्ट कर दूं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय लोकदल का जनाधार इसलिए है क्योंकि, और मीडिया परसेप्शन ये है इसलिए क्योंकि वहाँ चुनाव लड़ते हैं। मैं खुद पूर्वी उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले से आता हूँ, वहाँ से मेरे नाना चार बार विधायक रहे। मैं पिछले 24 साल से संघर्ष कर रहा हूँ। 2022 की विधानसभा में स्वयं लड़ना चाहता था, आदरणीय जयंत चौधरी जी वहाँ कार्यक्रम किए और तब हम समाजवादी पार्टी के गठबंधन में थे। देखिए, चुनाव लड़ने ना लड़ने के पीछे कई सारे समीकरण और, और तर्क होते हैं। उसमें आप जब चुनाव लड़ते हैं, जैसे 2017 के चुनाव हमने अकेले दम पे लड़ा पूरे प्रदेश में 317 सीटों पे, तो कहीं हम 5000 वोट पाए, कहीं 11000 वोट पाए, कहीं 27000 पाए और कहीं इसौली सीट पे हम सेकंड फाइटर थे। गोंडा की एक सीट थी, वहाँ सेकंड फाइटर थे, तो रामलाल अकेला जी सेकंड फाइटर थे बछरावां। तो ऐसी सीटें हैं। होता क्या है कि जब चुनाव आप नहीं लड़ते हैं तो जो चुनाव लड़ने वाले कार्यकर्ता होते हैं, वो नेता होते हैं, वो पार्टी छोड़ जाते हैं। तो आज हम 24 साल से लगे हुए हैं, तो हम भी चाहते हैं, राजनीति में आए हैं तो कुछ पाना चाहते हैं, लेकिन हमारे कार्यकर्ताओं के त्याग और तपस्या को सराहना करनी होगी कि 20 साल, 18 साल, 15 साल, 24 साल बिताने के बाद भी कोई लोकदल छोड़ के जा नहीं रहा। सबको भरोसा है कि हम एक अच्छे नेता के साथ हैं, एक मजबूत नेतृत्व के साथ हैं जो ईमानदार है और हमें पहचानता है, हमारे साथ डिच नहीं करेगा। इतना भरोसा कौन पार्टी दे पा रही है?
भविष्य की नीति क्या है? जहां पर आपने चुनाव की बात की, कितने सीटें यहाँ पर मांगेंगे और कितनी सीटों पर तैयारी, क्योंकि आपने देखा है कि बीजेपी का अन्य सहयोगी दल तो वो महाराष्ट्र भी जा रहे हैं, हरियाणा भी जा रहे हैं, जो सहयोगी पार्टियां हैं, सुभाषपा की बात करें, निषाद पार्टी की बात करें, और उन्होंने खुलेआम कह दिया है कि कितनी सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे। आपकी भी ऐसी मंशा है?
देखिए, कुछ विषय आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के अधिकार क्षेत्र में है। मैं संगठन का कार्यकर्ता हूँ, संगठन का पदाधिकारी हूँ, इसलिए संगठन की दृष्टि से अगर आप सवाल पूछेंगे तो मैं बेबाकी से उत्तर दे पाऊंगा। और जहाँ तक बात है उपचुनाव की, तो आदरणीय चौधरी साहब का निर्देश है कि हमें उत्तर प्रदेश के जो भी आने वाले आसन दस उपचुनाव होने हैं, इन दसों को एनडीए को जीत कर देना है, जिससे कि एनडीए का कुनबा बढ़े। दूसरी बात, अब आदरणीय जयंत चौधरी जी दूसरे प्रदेशों में जाते हैं नहीं जाते हैं, ये उनका अधिकार क्षेत्र है, उनका विवेक है। हम उत्तर प्रदेश के लोग हैं, उत्तर प्रदेश के कार्यकर्ता हैं, उत्तर प्रदेश ही हमारा अधिकार सीमा है।
अनुमान तो लगाया होगा कि आने वाले समय में कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। सत्ताईस पास में बहुत दूर नहीं है और जो आपकी बैठकें हो रही हैं, लगातार सम्मेलन हो रहे हैं, वो स्पष्ट बताते हैं कि इस बार रालोद को कमतर नहीं आंका जाना चाहिए।
देखिए, राष्ट्रीय लोकदल कभी कमतर नहीं था। राष्ट्रीय लोकदल चौधरी चरण सिंह की विचारधारा थी। गांव का किसान हमारा आधार है और इस प्रदेश में लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट किसानों की आबादी है, जिनकी जीविका की खेती और किसानी पर निर्भर है। तो हम सब लोग भी किसान पुत्र हैं, भले ही राजनीति में हो या किसी दूसरे व्यवसाय में हो। तो लोकदल मजबूत है। अब ये जरूर है कि हमें संगठनात्मक तौर पे बूथ स्तर तक जाना है, मजबूत करना है, जिससे कि आदरणीय चौधरी साहब को एनडीए के दूसरे दलों के साथ जब वार्ता करनी हो तो कह सके कि हमारा ये आधार है, हमारे ये लोग हैं और हम यहाँ हम ऐसे रहे हैं। एक बात बहुत स्पष्ट है कि आदरणीय जयंत चौधरी जी बार्गेनर नहीं है, वो नाप तोल नहीं करते। उन्होंने वैचारिक समझौता किया, उन्होंने किसान हितों और नौजवानों के हित की रक्षा के लिए एनडीए में गए। और आप देखिए कि आज जब से वो स्किल मिनिस्टर बने हैं तब से वो उन्होंने गूगल से टाई अप करना, तमाम उद्देश्य बहुउद्देशीय कंपनियों को ले आना और युवाओं को रोजगार देने की बात। आज युवाओं के रोजगार के लिए भी हमने एक प्रस्ताव लाया है। तो जब नेता अच्छी सोच का होता है, पढ़ा लिखा होता है, तो वो निश्चित तौर पे कुछ इन्वेंशन करता रहता है, खोज करता रहता है, नए नए आइडियाज़ लेके आता है। आदरणीय जयंत चौधरी जी अभी पैंतालीस साल के नौजवान हैं, हम लोग के साथ बहुत ही फ्रेंडली रहते हैं, कभी नेता और कार्यकर्ता का कोई अफसरशाही नहीं करते। हमारे बल्कि कुछ नौजवान साथी तो उनके पीठ तक हाथ लगा देते हैं, लेकिन वो बहुत विनम्र भाव से प्यार से समझाते हैं। इतना सहज और सरल, कभी-कभी तो लगता है कि कैसे इतने कूल रहते हैं। एक क्रिकेट में मिस्टर कूल राहुल द्रविड़ थे, पॉलिटिकल मिस्टर कूल जो है जयंत चौधरी हैं। कभी उन्हें आपने उग्र होते देखा तो मुझे बता दीजिएगा, कोई बता दे। एकदम शांत स्वभाव के मुस्कुराते रहते हैं, मौन रहते हैं। तो ये मिस्टर कूल होना उनके लिए बहुत मुफीद है।
रविंद्र पटेल, बड़ा नाम, बड़ी मेहनत, बड़ा संघर्ष, आने वाले समय में क्या भूमिका मिलने वाली, क्योंकि लगातार कहा जा रहा है कि यहाँ पर भूमिका और बढ़ेगी, क्या मानते हैं अपने आप को किस भूमिका में आप देखना चाहते हैं?
फिलहाल अभी मैं युवा लोकदल का अध्यक्ष हूँ, मुझे यहीं तक सीमित रहने दीजिए। बाकी ईश्वर की मर्जी, जयंत चौधरी जी की इच्छा, जो वो चाहेंगे। हम अनुशासित कार्यकर्ता हैं और मैं खुद कहता हूं अपने संवाद में, भाषण में, कि कार्यकर्ता को एक सैनिक के रूप में होना चाहिए।
बॉर्डर पे लगाएंगे तो बॉर्डर पे युद्ध लड़ेंगे और अगर बाढ़ पानी में लगाएंगे तो वहाँ जनता की रक्षा करेंगे। तो हमारा युवा लोकदल का प्रत्येक कार्यकर्ता अपने आप को सैनिक और योद्धा मानता है। हम जयंत चौधरी के सेना है, जहाँ जयंत जी जिस रूप में देखें, जब 24 साल बर्दाश्त किया तो और 10-20 साल।
तो ये थे हमारे साथ युवा राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष रविंद्र सिंह पटेल जी। जैन जी की सेना है और कारनामा करने जा रही है, मेहनत कर रही है और यहाँ पर जनता के बीच जा रही है। संगठन को मजबूत किया जा रहा है और ये मजबूती बता रही है कि 27 के चुनाव में इस बार मजबूत रूप से टाल ठोकी जाएगी। टाल कितनी ठोकी जाएगी, कितनी सीटें मिलेगी, समय बताएगा। पर एक बात तो स्पष्ट है, जहां मेहनत होती है वो रंग जरूर लाती है। क्या पसंद दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.